आज मैं बस्तर की बहुत ही फेमस डिश आमट की recipe लेके आई हूँ और ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और इसमें कोई भी मसाले नहीं पड़ते और ना ही इसमें हम तेल डालते हैं। एकदम पारंपरिक तरीके से मैं बना रही हूँ इसे और आजकल बास्ता बाज़ार में निकलने लगी है। बास्ता मतलब होता है karil, karil मतलब होता है bamboo shoots. तो देखिए इस तरीके से ये बनती है और खाने में बहुत ही मज़ेदार होती है और ये गर्मा गर्म चावल के साथ तो खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो जब हम मसाला सब्ज़ी खा खा के थक जाते हैं तो हम इसे बनाते हैं। तो आइए बनाते हैं इसे। जय जोहार संगवारी हो, मैं हूं नंदा, अपने यूट्यूब चैनल Nanda ki cg bastar recipes में आपका स्वागत करती हूं। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आमट के लिए देखिए यहाँ पर मैं ले ली हूँ चना एक Katori जितना नॉर्मल कटोरी में, और बास्ता भी मैं रात को ही भिगा कर ले ली थी और आधी कटोरी जितना चावल ले ली हूँ और चार मैं मिर्ची ले ली हूँ और यहाँ पर 10 से 12 मैं लहसुन की कलियाँ ले ली हूँ और आधा इंच से बड़ा मैं अदरक ले ली हूँ, एक Jodi Dhaniya और एक मैं कच्चा आम ले ली हूँ क्योंकि अभी आम का सीज़न चल रहा है। आप चाहे तो इमली भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैं सिर्फ हल्दी, मिर्ची, नमक और जीरा ली हूँ एक एक चम्मच जितना, और इसके अलावा कोई मसाला नहीं पड़ता। और यहाँ पर मैं लहसुन, Sukhi Lal mirch, अदरक और जो चावल भिगा के रखी हूँ उसे हम पीस लेंगे और इसी में जो ये कच्चा आम है ना उसको भी मैं डाल करके पीस लूँगी। और ये ज़्यादा खट्टा वाला आम नहीं है और आपका ज़्यादा खट्टा होगा तो आप कम ही डालिएगा। तो इन सबको हम एकदम चिकना पीस लेंगे। और मैं मिर्ची कम डाली हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं क्योंकि मैं पाउडर वाला भी डाल रही हूँ और मेरे यहाँ ज़्यादा तीखा नहीं खाते हैं इसलिए मिर्ची मैं कम डाल रही हूँ। तो इन सबको हम थोड़ा पानी डाल करके बढ़िया से पीस लेंगे। आप चाहे तो सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं। तो एकदम चिकना पीसना है हमको। तो देखिए ये एकदम चिकना है और इसमें जो मिर्ची डाली थी उसी के कारण इसका कलर देखिए इस तरीके से आया हुआ है। और देखिए यहाँ पर मैं कढ़ाई में कम से कम छः से सात ग्लास जितना पानी डाल रही हूँ क्योंकि मैं ज़्यादा लोगों के लिए बना रही हूँ। तो आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उस हिसाब से पानी डालिएगा। तो इसे हमको अच्छे से उबालना है, तो इसलिए मैं इस ढक्कन लगा करके इसे उबालने के लिए छोड़ रही हूँ। ढक्कन लगाने से क्या होता है कि जल्दी उबल जाता है इसलिए। तो ढक्कन खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए ये बढ़िया से उबल रहा है। तो ऐसे ही उबाल हमको चाहिए था। तो आइए यहाँ पर जो बास्ता मैं रात में भिगा कर रखी थी ना उसे डाल रही हूँ और ये एक Katori जितना है और ये भी एक Katori चना है। आप कम भी डाल सकते हैं सारी चीज़ों को और आप कोई सी भी सब्ज़ी की बना सकते हैं, कद्दू की बना सकते हैं, बैगन की बना सकते हैं, भाजियों की भी बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि बास्ता और चना का ही बनाएं, आपके पास जो भी सब्ज़ी है ना उस सब्ज़ी की आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसे हम अच्छे से उबलने के लिए अब छोड़ देंगे और अब ढक्कन लगा के हमको नहीं उबालना है, नहीं तो ये जो बास हम डाले मतलब बास्ता जो डाले हैं ना उसमें से अजीब सा स्मेल आएगा। तो इसीलिए हमको अभी ढक्कन लगा के नहीं उबालना है, बस ऐसे ही खुला हमको उबाल उबाल के अच्छे से पका लेना है इसे।
तो देखिए ये बढ़िया से उबल रही है। अब थोड़ा पक गया है तो यहाँ पर आम डालेंगे हम। आम की गुठलियों में भी थोड़ा गूदा रहता है और ये खाने में अच्छा लगता है तो इसलिए मैं डाल रही हूँ और ये आम को भी डाल रही हूँ। तो देखिए इसे भी अब अच्छे से हमको पका लेना है। तो इस तरीके से हमको पका लेना है देखिए। और मिक्स वेजिटेबल्स की भी मैं आमट की recipe डाल चुकी हूँ और भी बोड़ा बास्ता आमट की भी मैं recipe पहले डाल चुकी हूँ चैनल पे। यदि आपको देखनी है तो मेरे चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। और आज मैं बघार के नहीं बना रही हूँ, ऐसे ही बना रही हूँ, पारंपरिक तरीके से बना रही हूँ आमट को। तो मैं ऐसे ही बनाऊँगी बिना तेल के, बिना फ्राई वाला। ये भी खाने में बहुत अच्छा लगता है जब हम बोर हो जाते हैं मसाला सब्ज़ी खा खा के, तब हम इसे बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो मैं मिक्सी में पीस कर रखी थी ना चावल को और सारी चीज़ों को, थोड़ा पानी डाल करके हम डालेंगे और ऐसे देखिए करछुल या झारा जो भी है उसे ऐसे चलाते रहेंगे, ना तो गुठली गुठली सी हो जाती है। और अब हमको लगातार झारा चलाते हुए इसे पकाना है। और यदि हम ऐसा नहीं करेंगे तो क्या होगा, नीचे तली में चावल का घोल बैठने लगेगा और ये अच्छे से सही से पक नहीं पाएगा। तो इसलिए ऐसे लगातार चलाते हुए से हमको पका लेना है। देखिए इस तरीके से हमको पकाना है। और ये गर्मा गर्म चावल के साथ बहुत अच्छा लगता है और इसमें हम मसाले भी नहीं डालते हैं ना, तो बहुत ही अच्छा लगता है। और हमारे बस्तर में ज़्यादातर हम इसे सोमवार को और गुरुवार को नहीं बनाते हैं, क्योंकि गुरुवार को लक्ष्मी जी का वार रहता है और लक्ष्मी जी को मतलब चावल को पीस कर नहीं डालते, इसीलिए नहीं बनाते। तो यहाँ पर देखिए नमक डाल दी मैं स्वाद अनुसार और बस इसे अच्छे से पका लेंगे हम। इस तरीके से आप इसे Bastariya sambar भी बोल सकते हैं, क्योंकि जैसे सांभर में बहुत सारी सब्जियाँ डाली जाती है और खट्टा डाला जाता है, वैसे इसमें भी डाला जाता है। तो ये बहुत ही अच्छी लगती है खाने में और जब मसाला सब्जी खा खा के बोर हो जाते हैं तब हम इसे बनाते हैं। तो बस मेरा aamat जो है बन के बिल्कुल तैयार है। मैं धनिया पत्ती डाल रही हूँ और मेरे चैनल पे आप हमेशा आते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो जल्द मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय।